स्वागत दोस्तों आप सभी का मेरे यूटूब चैनल पे और आज हम यहाँ पे भारत और बंगलादेश वर्ल्ड कब दो जा उन्नेश के गेम को कहलने जा रहे हैं तो चले साथ में देखते हैं क्या होता है और प्लीज आप मेरे इस वीडियो को देखें लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करें और साथी साथ बैल आइकन को प्रेस करें इन परिस्तितियों में टॉस हारना बहुत महेंगा पड़ सकता है बहुत ही दिल्चस मैच होना चाहिए ये अब तो और ये हैं वो खिलाडी जो दोनों टीमों के लिए आज के मैच में खेलेंगे बहुत है बहुत है बहुत है एक रोमांचक मैच की शुरुआत करते हुए ये आ रहे हैं दो अंपायर नए गेन के साथ और ये आ रहे हैं फिल्डिंग साइड पूरे जोश और आत्मविश्वास के साथ ये आये सलामी बले बास दर्शक उनका पूरे जोरो शोरो से स्वागत करते हुए तेज गेन बास को लाया जा रहा है इस छोर से इनिंग की पहली गेन का सामना करते हुए नजाकत से खेल दिया है सिंगल के लिए बले बास अपनी पहली गेन की तैयारी करते हुए बॉल सीधा फिल्डर के हाथ में कोई रन नहीं इस आकरामक फिल्ड के साथ तो बहुती सूजबूज और नियंत रन के साथ गेन बाजी करनी होगी यहाँ ओ बहुती भेदरीन कप्तानी यहाँ इसे कहते हैं होमवक करके आना बल्लेबास को देखते हुए कवर्स पे फिल्डर लगा दिया बहुती बड़िया शॉट बहुती बड़ा सिक्स जाने जाते हैं यह बल्लेबास ऐसे शॉटों के लिए और जब फॉर्म में हो तो इन्हें रोकना ना मुम्किन होता है सीधा फिल्डर के हाथ में कोई रन नहीं जो मदद इस गेनबास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरिट एंड होगा ओहो उठा के खेल दिया है खुबसूरत शॉट और यह सीधा बाउंडरी के पार दूसरी ओवर की शुरुवात यहाँ स्पिनर से करवाया जा रहा है बहुत ही आकरामक बल्लेबास है यह विशो क्रिकेट में बॉल हवा से बाते करती हुई सीधा बाउंडरी लाइन के पार छे रन ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहाँ जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म ओफ इस लाइफ वाह क्या बात है बहुत ही खराब गेन और यह वाइड बॉल ओ बहुत ही भैदरीन कप्तानी यहाँ इसे कहते हैं होमवक करके आना बल्लेबास को देखते हुए कवर्स पे फिल्डर लगा दिया है बहुत ही नजाकत से उठा दिया है वहाँ छे रन यह एक ऐसे बल्लेबास हैं जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहां मारेंगे जो मदद इस गेनबास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा बहुत ही खराब गेन और यह वाइड बॉल बहुत ही आकरामक फील्ड लगा रखी है विकेट की तलाश में यह एक बहुत ही अच्छी रन नीती हो सकती है पहुत ही बड़ा सिक्स मानो कह रहे थे एक जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं दर्शक इनके दिवाने हैं और क्यों नहों इतना खुल के खेलते हैं मानो हर बॉल पे चक्का मार देंगे उठा दिया है छे रन जैसे ही बैट पे लगी थी कोई दो राए नहीं था कोई संदेह नहीं था कि ये छे रन है इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंतरण के साथ गेन बाजी करनी होगी यहाँ बदकिसमत रहे हैं वहाँ बॉल सीधा फील्ड के हाथ में ओ बहुत ही भैदरीन कप्तानी यहाँ इसे कहते हैं होमवर्क करके आना बल्ले बास को देखते हुए कवर्स पर फील्डर लगा दिया गेंद को चाने दिया जो मदद इस गेंद बास को इस शोर से मिली है जायज है कि ये उनका फेवरेट एंड होगा हवा में उठा दिया है और ये छे रन कोई मौका नहीं था वहाँ फील्डर के पास और वो सिर्फ बॉल को जाते हुए देख सकते थे इनके तो बल्ले से सिर्फ चोके और छके ही जा रहे हैं चलिए देखते हैं अगली गेंद कहा मारेंगे कि अंपायर का इशारा नो बॉल कि बहुत ही दिल्चस्प होगा अगर इन्होंने अभी एक शॉट पिछ बॉल डाल दी बल्ले बास को शॉट गेंद बास के पूरे अकड को चकना चूर करती हुई छे रन बहुत ही बड़िया टाइमिंग और शॉट सेलेक्शन का प्रदर्शन कर रहे हैं यहां लेकिन थोड़ा समल के ले में हैं बड़ी पारी खेलने का पूरा मौका है कहीं उसे गवा न बैठे चुरा लिया है एक रन बड़िया रनिंग बिट्वीन द विकेट्स बहुत ही बड़िया ताल में दोनों बलेबाजों के बीच एक महत्रपूर्ण पारी बैटिंग टीम के लिए पावर प्ले की समापती और अब फिल्डिंग टीम दो से अधिक फिल्डर्स को सर्कल के बाहर रख सकते हैं और ये शॉट बस एक रन ही निकाल पाओ ओ बहुत ही भैदरीन कप्तानी यहां इसे कहते हैं होमवक करके आना बलेबास को देखते हुए कवर्स पे फिल्डर लगा दिया है पावर प्ले समापत होने के बाद अब फिल्ड तो खुल चुकी है अब इन्हें सिंगल्स और डबल्स की मदद से एक लंबी साजेदारी की कोशिश करनी चाहिए बॉल सीदा फिल्डर के हाथ में कोई रन नहीं जो मदद इस गेनबास को इस शोर से मिली है जायज है कि ये उनका फेवरेट एंड होगा ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहाँ मानों सिर्फ चौको और छको में ही दिल्चस्पी रखते हैं एक बार फिर स्वागत है अब सबका दूसरी पारी की शुरुआत में बले बाजों के सामने टागेट सेट है चलिए देखते हैं क्या वो ये चेस कर पाएंगे और ये आ रहे हैं दो अंपायर्स फिल्डिंग टीम के साथ विकेट समाल के खेलना होगा यहां मैच एक बहुत ही रोमांचक मोड पर है चलिए चलते हैं लाइव आक्शन की तरफ तेज गेनबास को लाया जा रहा है इस छोर से इस आक्रामक फिल्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंतरन के साथ गेनबाजी करनी होगी यहां बहुत ही बड़िया शॉट बहुत ही बड़ा सिक्स जाने जाते हैं यह बल्लेबास ऐसे शॉटों के लिए और जब फॉर्म में हो तो इन्हें रोकना ना मुम्किन होता है बहुत ही बड़िया टाइमिंग और शॉट सेलेक्शन का प्रदर्शन कर रहे हैं यहां लेकिन थोड़ा समल के ले में है बड़ी पारी खेलने का पूरा मौका है कहीं उसे गवा न बैठे एक बार मारा है क्या वो दोबारा मार पाएंगे उठा के खेल दिया है गैप में गई और यह बैतरीन चौका बल्ले बास तो ऐसे कॉन्फिडेंस में है कि बॉलर को बता रहे हैं कि अगली बॉल कहा हम आरेंगे ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहां जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म ओफ इस लाइफ वाह क्या बात है पॉल हवा से बाते करती हुई सीधा बाउंडरी लैंड के पार छे रन एक बड़ा शॉट तो ओवर का लगा चुके हैं लेकिन अब उन्हें इस पारी को एक लंबी पारी में तब्दील करने की कोशिश करनी होगी बहुत ही नजाकत से उठा दिया है वहाँ छे रन चलिए देखते हैं कि अगली गें स्टेडियम के कौन से हिस्से में जागिरेगी और दूसरे शोर पे भी तेज गेंद बास को ही लाया जा रहा है बल्लेबाज अपनी पहली गेंद की तैयारी करते हुए बिल्कुल चक्मा खा गये हैं वहाँ रड़ेग बढ़ानी की कोशिश में निराश लग रहे हैं वहाँ मेरी माने तो अपने आपको खुश किसमत समझे जो अपने खीज नहीं खड़े है उठा के खेल दिया है गैप में गई और ये बैतरीन चौका ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहाँ जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म ओफ इस लाइफ वाह क्या बात है पूरी तरह मिस्स किया वहाँ गें की दिशा को थोड़ा समझ के खेलना होगा यहाँ बहुत ही बड़ा सिक्स मालो कह रहे थे कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं यह एक ऐसे बल्ले बाज हैं जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गें कहां मारेंगे उठा दिया है छे रन जैसे ही बैट पे लगी थी कोई दो राए नहीं था कोई संदेह नहीं था कि यह छे रन है तर्शक इनके दिवाने हैं और क्यों नहों इतना खुल के खेलते हैं मानों हर बॉल पे छक्का मार देंगे शॉट अलफास कम पड़ जाए इस शॉट का वर्मन करने में इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंतरन के साथ गेन बाजी करनी होगी यहाँ पिछले कुछ मैचों से बहुत बार पॉइंट की दिशा में खेल के आउट हुए हैं यह इसलिए अब पॉइंट पे फील्डर मौजूद उठा के खेल दिया है गैप में गई और यह बैतरीन चौका बहुती बढ़ी अताल में दोनों बल्ले बाजों के बीच एक महत्रपून पारी बैटिंग टीम के लिए इनके तो बल्ले से सिर्फ चौके और छक्के ही जा रहे हैं चलिए देखते हैं अगली गेंट कहां मारेंगे हवा में उठा तिया है और यह छे रन कोई मौका नहीं था वहाँ फील्डर के पास और वो सिर्फ बॉल को जाते हुए देख सकते थे बहुत ही बड़िया टाइमिंग और शॉर्ट सेलेक्शन का प्रदर्शन कर रहे हैं यहां लेकिन थोड़ा समल के ले में है बड़ी पारी खेलने का पूरा मौका है कहीं उसे गवा न बैठे एक बार मारा है क्या वो दोबारा मार पाएंगे जो मदद इस गेनबास को इस शॉर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा बल्ले बास की आँखे तो चील की आँखों की तरह हो चुकी है गेनबास के हाथ से ही बॉल का लाइन और लेंग समझ चुके थे वो बहुत ही प्यारा चक्का बोलिंग में परिवर्थन स्पिनर से विकेट लेने की कोशिश होगी यहाँ बहुत ही आकरामक बल्ले बास है यह विश्व क्रिकेट में दो रन का कॉल बहुत ही बढ़िया फिल्डिंग ऐसी फिल्डिंग से टीम का आत्मबल बढ़ता रहेगा और यह स्टंप बाहर निकलने की कोशिश थी यहाँ बल्ले बास की और बहुत ही अच्छी स्टंपिंग बहुत ही निराश लग रहे हैं बल्ले बास अपनी पहली गेंग की तैयारी करते हुए और यह स्टंप बाहर निकलने की कोशिश थी यहाँ बल्ले बास की और बहुत ही अच्छी स्टंपिंग निराश होकर पेविलिन की तरफ लटते हुए बहुत ही अच्छी रण नी थी यहाँ बल्ले बास को देखते हुए एक्स्ट्रा कवर पे फील्डर लगाया है ओ ऐसा लगता है गेंग को देखा ही नहीं वहाँ पे बहुत ही कॉन्फिडेंट अपील यहाँ बॉलर की और अमपायर नॉट आउट देते हुए गेंग की लाइन लेंग्ध को समझ के खेलना होगा यहाँ लाइन और लेंग्ध मापने में तो एक सेकेंड नहीं लगाते यह बहुत ही बढ़िया सिक्स दूसरी ओवर की शुरुवात यहाँ स्पिनर से करवाया जा रहा है इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंतरन के साथ गेंग बाजी करनी होगी यहाँ उटा के खेल दिया है शांदार बल्ले बाजी और यह छे रन फील्डिंग में परिवर्तन ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहाँ जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म ओफ इस लाइफ वाह क्या बात है कोई फील्डर मौजुद नहीं वहाँ और गेंग सीमा रेखा के पार एक बड़ा शॉट तो ओवर का लगा चुके हैं लेकिन अब उन्हें इस पारी को एक लंबी पारी में तब्दील करने की कोशिश करनी होगी वड़ी आ टाइमिंग एक रन असानी से पूरी किये जा सकती है और बल्ले बास दोरन का कॉल देते हुए बहुती बड़ी अताल मेल दोनों बल्ले बासों की बीच में अच्छी रनी मिट्वीन दे विकेट्स क्याप में खेर दिया है दोरन की कोशिश होगी यहाँ और यह आउट बहुती बहतरीन पिक अप एंट्रू बहुती निराश लग रहे हैं कैच आउट हो जाओ बोल्ड हो जाओ लेकिन रनाउट कभी मत हो ना अकसर देखा गया है के रनाउट मैच की परिस्तिती बदल देती है उठा के खेल दिया है गैप में गई और यह बैतरीन चौका चलिए देखते हैं के अगली गें स्टेडियम के कौन से हिस्से में जागिरेगी बहुत ही बड़िया शॉट बहुत ही बड़ा सिक्स जाने जाते हैं ये बल्ले बाज ऐसे शॉटों के लिए और जब फॉम में हो तो इन्हें रोकना ना मुम्किन होता है बल्ले बाज अपनी पहली गें की तयारी करते हुए खेल ले की कोशिश और पूरी तरा चोड़ निराश लग रहे हैं मेरी माने तो अपने आपको खुश किसमत समझे जो अब बे क्रीज पे ही खड़े है एज और कोई नुक्सान नहीं बहुती बढ़िया पिक अपन थ्रो बल्ले बाजो को एक एक्स्ट्रा राज रहने से रोक दिया ओहो हो उठा के खेल दिया है खुबसूरत शौट और ये सीधा बाउंडरी के पार दिल खुश कर दिया इस पारी से बहुती बढ़िया अर्दश तक ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहां जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म अफिस लाइफ वाह क्या बात है हवा में खेल दिया था ठीक तरह टाइम नहीं कर पाये थे यहां और ये आउट निराश होकर पैविलियन के तरफ लटते हुए डीप पॉइंट पे फील्डर लगाया है कप्तान ने कीपर का कॉंफिडेंट अपील और ये नाट आउट बहुत ही कॉंफिडेंट अपील यहां बॉलर की और अंपायर नाट आउट देते हुए बॉल हवा से बाते करती हुई सीधा बाउंडरी लाइन के पार छे रन बल्लेबाज अपनी पहली गेन की तैयारी करते हुए पहला रन तेजी से दोड़ते हुए दूसरे रन की कोशिश होने चाहिए यहां बहुती बड़ी अताल मेल दोनों बल्लेबाजों की बीच में अच्छी रनी मिट्वीन दिविकेट्स कनेक करने में नाकाम पुरी तरह मिस्किया बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं थी अहां ये शौट खिलने की लगता है अपनी अग्रता खो बैठे निराश लग रहे है वहां मेरी माने तो अपने आपको खुश किसमत समझें जो अबी ख्रीस पे ही खड़े हैं बहुत ही नजाकत से उठा दिया है वहां छे रन्ड ये एक ऐसे बल्ले बाज है जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहां मारेंगे पहुत ही बड़ा सिक्स मानो कह रहे थे के जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं तर्शक इनके दिवाने हैं और क्यों नहों इतना खुल के खेलते हैं मानो हर बॉल पे चक्का मार देंगे हलारान तेजी से लेते हुए हैं बहुत ही बड़ी अताल मेल दोनों बल्ले बाजों की बीच में अच्छी रनी मिट्वीन दिविकेट्स दूसरी ओवर की शुरुवात यहां स्पिनर से करवाया जा रहा है ओ बहुत ही भैदरीन कप्तानी यहां इसे कहते हैं होमवर्क करके आना बल्ले बाज को देखते हुए कवर्स पे फिल्डर लगा दिया है खुबसूरा गेंबाजी और बहुत ही बड़ी अल्मी जो मदद इस गेंबाज को इस शौर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा दोनों बल्ले बाजो ने यहां एक पल के लिए भी रंडरेट को अपने काबू से बाहर जाने नहीं दिया है बहुत ही खुबसूरत बैटिंग बहुत ही भागेशाली रहे वहां भिस कर गए बहुत ही बड़ी आगेंबाजी बिल्कुल भी जरूरत नहीं थी यहां यह शौर्ट खिलने की लगता है अपनी एकागरता खो बैठे दो रंग का कॉल और इसी के साथ जीत का लक्ष प्राप्त दोनों बल्ले बाज यहां एक दूसरे को जीत की बधाईया देते हुए तूनों तीमों के प्लियर एक दूसरे का हाथ मिलाते हुए और इसी को कहते हैं जनिमन्स गेम Let's congratulate our man of the match and catch him for a few words Umm.. I felt I was in top form today and I'm really glad I could contribute towards the team झाल झाल